गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम ईएफएम विषय के अंतर्गत banking law and practice in India paper second current account के बारे में आपसे बात करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको बचत खाते के बारे में बताया था। करंट अकाउंट बैंक द्वारा ग्राहकों के आग्रह पर ग्राहकों के नाम से ही खोला गया ऐसा खाता है। इस खाते पर किसी भी प्रकार का ब्याज नहीं दिया जाता है। ये खाता ऐसी कंपनियाँ हैं, व्यवसायी हैं या संस्थान हैं जहाँ पैसों का लेन देन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, उनके लिए ये खाता खोलना बेहतर होता है, ताकि दिन में जब भी रुपया एकत्रित हो जाए वह उन्हें बैंक में जमा करवा दे और जब आपको ज़रूरत है या जब आपको भुगतान करना है उस समय आप रुपये को निकाल करके संबंधित व्यक्ति को या पार्टी को भुगतान कर सके। चालू खाता कौन-कौन व्यक्ति खोल सकता है? कोई भी नागरिक या संस्था उपयुक्त प्रपत्रों की पहचान प्रमाण पत्र, तिथि प्रमाण पत्र, रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र, पैन कार्ड, आधार कार्ड आदि बैंक द्वारा निर्धारित आवेदन पत्र के साथ संलग्न कर अपना चालू खाता खुलवा सकता है। चालू खाता मुख्य रूप से निम्न लोग खोल सकते हैं। व्यक्तिगत कोई व्यक्ति है, वह व्यवसायी है तो भी वह चालू खाता खोल सकता है। संयुक्त हिंदू परिवार के लिए भी चालू खाता खोला जा सकता है। एकल स्वामित्व वाली फर्म है कोई तो वह भी अपना चालू खाता खोल सकती है। साझेदारी फर्म के लिए भी चालू खाता खोला जा सकता है। कंपनी, ट्रस्ट, सोसाइटी, एसोसिएशन या कोई प्रतिनिधि कार्यालय है वह भी अपना चालू खाता बैंक में खोल सकता है। किसी संस्थान के शाखा कार्यालय के लिए भी यह खाता खोला जा सकता है। तो जो जो ये व्यक्ति हैं वह अपना व्यवसायी है, चाहे ट्रस्टी है, चाहे व्यक्तिगत है, चाहे संयुक्त हिंदू परिवार है, वह अपना बैंक में जाकर के अपना चालू खाता खोल सकते हैं। इस खाते पर क्या-क्या विशेषता हैं या क्या-क्या इसकी सुविधाएं हैं या क्या-क्या इसके लाभ हैं। प्रत्येक कार्य दिवस पर ग्राहक कितनी भी बार बैंक में धनराशि जमा करवा सकता है और निकाल सकता है। कोई भी व्यक्ति है जिसने का बैंक में खाता है वह दिन में कितनी भी बार, जब भी जो व्यवसायी होते हैं उनके पास पैसा जब भी एकत्रित हो वह बैंक में जाकर के उस पैसे को जमा करवा सकता है और ज़रूरत पड़ने पर वापस निकाल सकता है। इस खाते का मुख्य उद्देश्य ग्राहकों को नकद व्यवहारों की असुविधा एवं जोखिम से बचाना होता है। कि सबसे बड़ी बात है, यदि आप पैसा आपका दुकान पे रह जाता है, घर पे रह जाता है रात को, तो उस पैसे को उनको सुरक्षार्थ प्रदान करने के लिए बैंक इस खाते के खोलने की आपको क्या देता है, फैसिलिटी प्रदान करता है कि जब भी धन संग्रह हो आप घर या दुकान न रख करके वह आप क्या रखें, बैंक में जमा रखें और जब भी आपको ज़रूरत है, आज है, कल है, परसों, जब भी आपको पैसे की ज़रूरत हो वो पैसा आप विड्रॉ कर सकते हैं। ग्राहक की मांग के साथ ही इस राशि का भुगतान कर दिया जाता है। जब भी आपको पैसे की ज़रूरत होगी उस राशि का भुगतान बैंक आपको तुरंत प्रभाव से कर देता है। इस खाते पर कोई भी या किसी भी प्रकार का ब्याज देय नहीं होता है। इस खाते पर अधिविकर्ष की सुविधा भी बैंक दे सकता है। सामान्य बचत खाते की तरह ही इस खाते पर भी एटीएम कार्ड की सुविधा आपको उपलब्ध है, नेट बैंकिंग की सुविधा आपको उपलब्ध है, डिजिटल पेमेंट है, बिलिंग है, थर्ड पार्टी पेमेंट है, एसएमएस अलर्ट जैसी सुविधाएँ, सारी सुविधाएँ आपको बैंक उपलब्ध करवाता है। एटीएम कार्ड से आप देखिए कहीं पर भी देश में आप कहीं भी जाएं, आप उस एटीएम कार्ड का उपयोग करके पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। सामान्यतः चालू खाता अवयस्क व्यक्ति के नाम नहीं खोला जा सकता है। चेक बैंक व डिमांड ड्राफ्ट की सुविधा इस खाते पर दी जाती है। नेफ्ट, आरटीजीएस आदि का प्रयोग भी इस खाते पर आप कर सकते हैं। इस विधि इस का उपयोग करके आप पैसे का या धन का हस्तांतरण एक स्थान से दूसरे स्थान पर कर सकते हैं। जिस व्यवसाय का चालू खाता होता है सामान्यतः उसको पासबुक नहीं देते हैं। उनकी मांग के आधार पर स्टेटमेंट उपलब्ध करवाते हैं। वह मासिक, त्रैमासिक, छः मासिक, वार्षिक हो सकता है। व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा बहुत कम प्रीमियम पर इस खाते पर उपलब्ध करवाया जाता है। खाते को किसी भी शाखा में अंतरण की सुविधा उपलब्ध होती है कि आप यदि ये खाता और भी कहीं किसी भी ब्रांच में ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं तो आप इस खाते को ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। और इस खाते पर जैसा कि आपका व्यवसाय है, आपको वह अतिरिक्त सुविधाएं भी बैंक प्रदान कर सकता है। उसने अपनी अपनी एक श्रेणियां बना रखी है और आप यदि अच्छी श्रेणी में आते हैं तो बैंक आपको उतने ही ऊंचे स्तर की सुविधाएं भी प्रदान कर सकता है। तो ये सारी बातें थी हमारी करंट अकाउंट की क्या-क्या विशेषताएं हैं या क्या-क्या लाभ है या हमको किस प्रकार से बैंक यदि हमारा चालू खाता है तो हमें क्या-क्या फैसिलिटी उपलब्ध होती है। कुछ इसकी कमियां भी है या हानियाँ आप कह लीजिए, कुछ हानियाँ हैं कि जहाँ फ़ायदे हैं, कुछ हमें इसके लिए अतिरिक्त शुल्क बैंक को देने होते हैं। तो वह कौन-कौन सी बातें हैं जिससे हमें कुछ नुकसान होता है या वह हमसे किसी प्रकार का शुल्क वसूल करता है। सबसे बड़ी बात तो यह है इसके अंतर्गत कि चालू खाते में जमा रकम पर कोई ब्याज नहीं दिया जाता, कि जो भी हमारा पैसा जमा है उस खाते पर किसी प्रकार का बैंक ब्याज नहीं देता है। ये इसकी सबसे बड़ी बात है, क्योंकि बैंक आपको जब भी आपको पैसा जमा करवाना है आप जमा करवाइए। दिन में कितनी बार आप बैंक जा सकते हैं और कितनी बार उस खाते से आप पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। और इस खाते के अंतर्गत आपको मिनिमम निश्चित रकम बैंक में जमा रखनी होती है। ये ढाई हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार या इससे भी अधिक अपनी अपनी बैंक के जो भी ब्रांचेज़ हैं उन्होंने अपना एक निश्चित नियम बना रखे हैं। उन नियमों के अनुसार हमें मिनिमम शुल्क बैंक में जमा रखना पड़ता है। इस खाते का रख रखाव शुल्क भी बैंक व्यवसायी से या खातेदारी से वसूल करता है। तय सीमा से अधिक यदि हम चेक काटते हैं तो कुछ शुल्क भी वह वसूल करता है। इस खाते से अक्सर चेक के माध्यम से ही पैसा निकाला जाता है, इसलिए खाता धारक के कभी-कभी डुप्लीकेट हस्ताक्षर या नकली चेक के माध्यम से भी धोखाधड़ी होने की घटनाएँ या संभावनाएँ बनी रहती है। तो इस प्रकार से थोड़ी बहुत कमियाँ हैं इसकी, लेकिन इस खाते की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि हमें जोखिम से बचने के लिए, व्यवसाय को एक जोखिम से बचने के लिए अपने धन को घर या दुकान या और अन्यत्र रखने की बजाय यदि हम बैंक में रखते हैं तो ये हमें, ये खाता हमें बहुत बड़ी सुरक्षा प्रदान करता है। और जब भी हमें पैसे की ज़रूरत होती है हम बैंक से पैसा निकाल सकते हैं। बैंक जा कर के वापस पैसा निकाल लीजिए। पैसा जब आपको भुगतान करना है तो आप वहाँ जा कर के आप जिस संबंधित पार्टी को भुगतान कर दीजिए। जब भी आप पैसा मांगेंगे बैंक आपको क्या करता है, उस राशि का भुगतान कर देता है। इस प्रकार से हम ये बचत खाता और चालू खाता दोनों वीडियोस में हमने आपको ये बताया है कि चालू खाता क्या है और बचत खाता क्या है, क्या इसके अर्थ है, क्या इसकी विशेषता है। धन्यवाद।